हलो दोस्तों फिर से हमारे न्यू वीडियो में आपका स्वागत है तो आज का वीडियो में मैं बताऊंगा कि गेड़नायट पत्थर आप जो डाल रहे हैं वो सही तरीका क्या है कीचन पलेट फारम पे आप गेड़नायट जो डाल रहे हैं वो सही तरीका क्या है सबसे पहले आप देखिए मैं कैसी कर रहा हूं ओ सबसे पहले देखिए तो देख रहे हैं आप दो जो पत्थर मैं डाल दिया हूं ओ क्यों डाला हूं क्यों डाला हूं क्योंकि बहुत मिश्टिरी क्या करता है कि वह नहीं डालता है तो क्या होता है नहीं डालते हैं तो माचन उस पे रखते हैं तो धस जाता है गिडिनाइट आप जो रखते हैं तो धस जाता है तो इसके लिए मैं डालता हूं कि इस पे बहुत आसान होता है और माचन भी मेरा नहीं दबा उसमें क्या होता है कि गिर्णाइट में और रखते हैं तो अंदर उपर नीचे रेती को खान देता है रेती इधर उधर हो जाता है तो उपर नीचे हो जाता है और एक बात और बताना चाहता हूँ कि जो गिर्णाइट पत्थर आप डालेंगे फाइनल में तो आपको पहले सिमेंड पानी नहीं देने का है पहले आपको चेक कर लेने का है कि मेरा लेवल सही है कि नहीं है कभी-कभी क्या हो जाता है कि गिर्णाइट कभी बेंड भी हो जाता है कभी-कभी क्या अगर सही से आप तो उसको चेक कर लेना चाहिए कि मेरा सही है कि नहीं है तो तब सिमेंट पानी आप डालेंगे सही करके तो बड़ाबर रहेगा काट को ना भी सही चेक हो जाएगा वहले चेक कर लो उसके बाद लगाओ तो बड़ाबर रहता है तो इसके लिए ये मिस्तिरी परेशान हो गया वह पटी नहीं उपर रेती माचन करके वह पटी नहीं रखता था और वह इसे डालता था तो नीचे रेती पे डालता था रेती अंदर धस जाता था उसको मिलाने में फिर उपर नीचे हो जाता था तो इसके लिए आपको आइड आप दे देंगे, बहुत असान कीचन पलेट फारम में तो बहुत मिस्तिरी, कोई भी मिस्तिरी सीख जाएगा बनाने में, थोड़ा उसको देखने का जरूरी है, आप देख लेंगे एक बार कभी भी बनाते हुए किसी को, तो आप एक से दो बार में आप सीख जाएगे, कैसे बनाने का, कैसे वोटिकल मैं तो अभी नहीं बना रहा हुए, लेकिन बनाऊंगो तो आप लोगो पूरा डीटेल में एक एक चीज कैसे खडा करना है, सब कुछ बताऊंगा, तो मैं जा रहा था तो ये मिस्तिरी बहुला, कैसे प्रेशान हो रहा था, मैं देखा जो ये भा आप पूरा समझ में आगया होगा तो आप लोग को पूरा समझ में आगया होगा रहतो झंख बान आप लोगर समझ में आप में आप लोगριा जो आपको बान दोगया होईगा जो आपको पूरा समझ में आपया होगा अक्षण। अौरा समझ में आपको आपको बान के ब।थजर् होगा झाल्यालिया होगा ग।